नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, ये बात साल 2013 की है। आईएनएस सिंधु रक्षक, जो कि एक डीजल पावर्ड सबमरीन थी, इसमें आग लग जाती है और ये आग इतनी भयानक हो जाती है कि ये सबमरीन धू धू करके जल जाती है, जिसके कारण से इस पनडुब्बी में सवार 18 सैनिक मारे जाते हैं। इन सैनिकों के साथ क्या हुआ होगा इसकी तो आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते, लेकिन इस हादसे ने सभी लोगों का ध्यान पनडुब्बी और इसमें रहने वाले सैनिकों की ओर खींचा। दोस्तों, अपनी आज की इस video में हम लोग जानेंगे कि आखिरकार पनडुब्बियों में सैनिकों का जीवन कैसा होता है और वो अपनी लाइफ को कितनी चुनौती भरी तरीके से जीते हैं। इसीलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ video को लास्ट तक जरूर देखें और हाँ, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों का जीवन अपने आप में काफ़ी चैलेंजिंग और टफ भरा माना जाता है। इनका मिशन आमतौर पर 20 से लेकर के 25 दिन तक का होता है, लेकिन कभी-कभी ये मिशन 40 से लेकर के 45 दिनों तक का हो जाता है। जब ये अपने मिशन पर जाते हैं तो इनके परिवार को भी इस बात की जानकारी नहीं होती कि ये अपने मिशन पर कहाँ जा रहे हैं। इन्हें सिर्फ इतना पता होता है कि इनके परिवार के सदस्य सिर्फ और सिर्फ ड्यूटी पर जा रहे हैं। सेना से जुड़े मिशन की जानकारी सिर्फ और सिर्फ इनके मुख्यालय को होती है। पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों का जीवन अपने आप में काफ़ी व्यस्त होता है। पनडुब्बी के अंदर पानी की भी बहुत ज़्यादा कमी होती है, जिस कारण से नौ सैनिकों का नहाना तो दूर, वो शेविंग भी नहीं बना पाते। एक सैनिक को प्रतिदिन तीन से लेकर के चार मग पानी ही दिया जाता है। इसी कारण से पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों को ऐसे कपड़े दिए जाते हैं जिन्हें वो तीन चार दिन पहनते हैं और उन्हें पहनने के बाद फेंक देते हैं। पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों के खाने में कभी भी छौंक या तड़का नहीं लगाया जाता, क्योंकि छौंक और तड़के से धुआं उठता है और धुआं उठने से पनडुब्बी के अंदर आग लगने की संभावना बनी रहती है। इसी कारण से पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों को हमेशा ही सिंपल खाना दिया जाता है। दोस्तों, जो सैनिक पनडुब्बी के अंदर रहते हैं उन्हें शारीरिक दर्द और वोमिटिंग जैसी समस्याओं से आमतौर पर गुजरना पड़ता है। इन सब चीज़ों से निपटने के लिए फर्स्ट एड बॉक्स और दवाइयों को हमेशा साथ रखा जाता है, जिससे अगर सैनिकों को किसी भी प्रकार की दिक्कत या समस्या का सामना हो तो उन्हें तुरंत ठीक किया जा सके। पनडुब्बी में सैनिकों के सोने के लिए दो कंपार्टमेंट होते हैं, जहां का तापमान बहुत ज़्यादा होता है और वहां पर सोने के लिए भी बहुत कम जगह होती है, जिस कारण से कभी-कभी सैनिक उन जगहों पर भी सोने चले जाते हैं जहां पर टॉर्पीडो और मिसाइल रखी होती है, क्योंकि इस जगह का तापमान पनडुब्बी के और जगहों के तापमान के मुकाबले काफ़ी ठंडा होता है। पनडुब्बी के अंदर रहने वाले सैनिकों को पनडुब्बी के अंदर तो अपना खास ख्याल रखना ही पड़ता है, साथ ही साथ उन्हें बाहर बैठे दुश्मनों से भी अपनी रक्षा करनी पड़ती है। लगातार कई दिनों तक पानी के अंदर रहने के कारण उनके पास कोई भी सनलाइट नहीं पहुंच पाती, जिस कारण से जब पनडुब्बी में रहने वाले सैनिक सबमरीन से बाहर आते हैं तब उनके हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा जकड़न होती है और साथ ही साथ इन्हें कई प्रकार की दूसरी शारीरिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। पनडुब्बी में रहने वाले सैनिकों का जीवन अपने आप में काफ़ी चुनौती और मुश्किलों से भरा होता है, लेकिन इसके बावजूद भी ये सैनिक बंद कंटेनर में अपने देश की सुरक्षा के लिए दिन रात तैनात रहते हैं और बिना किसी डर और शिकायत के अपने काम को बखूबी अंजाम देते हैं, सिर्फ इसलिए ताकि हम और हमारा देश सुरक्षित रहे और हमारे देश का तिरंगा हमेशा ही यूं लहराता रहे।